हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, इस इंटरेस्टिंग फिगर को देखकर आपको समझ में आ रहा होगा कि यह जो भी कंपनी है काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। और मैं आपको बता दूं कि इसका मार्केट कैप 2000 करोड़ से कम है। यहाँ पे आप देखेंगे कि 650 प्लस फ्लीट फीट है फ्लीट है इनके पास, फाइव लार्ज मरीन वेसल है इनके पास और सेवन बल्क स्टोरेज टर्मिनल है। उसी के साथ five lakh plus M T bituminous handle per year service provide करती है। यहाँ पे आप देख सकते हो। दोस्तों, मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ वो कंपनी काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, लेकिन जब आप मार्केट में निवेश करते हैं ना तो आपको अवेयर रहना पड़ेगा। जैसे कोई ईवी में अगर निवेश कर दिया है तो उसको यह भी पता होना चाहिए कि ईवी के ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है। अगर वह टेक्नोलॉजी सस्टेन कर गई तो ईवी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होने वाला है, ये बात आप याद रखना। दोस्तों, उसके आने से हाइड्रोजन एनर्जी है उस पर भी प्रभाव पड़ने वाला है। तो ऐसा क्या है जो कि इस खतरे को लेकर आ रहा है, मैं आपको ट्वीट के माध्यम से बताऊंगा और उस पर विस्तृत अध्ययन कर रहा हूं। जब मुझे पूरा पता चल जाएगा तो मैं आपको चीज़ें आसानी से डिलीवर कर पाऊंगा। फिलहाल मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसके बारे में देखते हैं कुछ चीज़ें और कुछ बातें आपको बताते हैं। मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ दोस्तों, उसका नाम है Agarwal Industrial Corporation Limited. यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा Agarwal Industrial Corporation Limited. <clears throat> 1521 करोड़ का मार्केट कैप है। माफ़ करना, थोड़ा सा गड़बड़ी हो जा रहा है। 1521 करोड़ का मार्केट कैप है। आप देखेंगे कि 1017 के प्राइस पे ट्रेड कर रही है। 1155 का हाई है, 531 का लो है। एनएससी और बीएसई दोनों पे ही लिस्टेड यह कंपनी है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आरओसी और आरओई काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है। डेट टू इक्विटी आप देखेंगे कि पॉइंट फोर सिक्स है, यानी मैनेजेबल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इंट्रिंसिक वैल्यू चौदह सौ सत्ताईस रुपये है, बुक वैल्यू दो सौ अंठानवे रुपये है। कंपनी आपको डिविडेंड भी पे करती है और फेस वैल्यू दस है, यानी कभी भी आपको एक के बदले दस शेयर मिलेंगे। ये तो हो गई कुछ बेसिक जानकारियाँ। और इसके अगर पी की बात कर लें तो पी फिफ्टीन का यहाँ शो हो रहा है, इंडस्ट्री का पी भी फिफ्टीन का है, यानी एक फेयर वैल्यू पे यह स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पेग रेशियो के हिसाब से यह स्टॉक अंडर वैल्यूड है, यहाँ पे आप देख सकते हो। दोस्तों, इनके हम प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में आ गए हैं, यानी बात करेंगे इनके बिजनेस के बारे में। तो आप देखेंगे कि इनोवेटिव बिटुमेन प्रोडक्ट है जो कि क्या काम करेगा दोस्तों, challenges of road roofing and insulating material.
से संबंधित या जो बिटुमिन प्रोडक्ट है वो काम करेगा और इसी से संबंधित जो चीज़ें हैं वो प्रोवाइड कराएगा। आप देखेंगे कि ये मॉडिफाई जो बिटुमिन है, ये bitumen coat, B two plast, B two premium और बिटुमेन और एमुलेशन, बिटुमेन पेंट के साथ बिटुमेन इमल्सन मटेरियल भी इससे बनाया जाएगा जो इसका बिटुमिन प्रोडक्ट है। एक वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट इससे बनने वाला है। दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे कि इसकी जो वेबसाइट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे आप देख पाओगे जो ये बिटुमिन प्रोडक्ट है उसके बारे में आप देख सकते हो कि ये किस तरह से काम कर रहा है। यहाँ पे अगर हम बात कर लें कि कितने टाइप का बिटुमिन इनके पास उपलब्ध है तो ये आप यहाँ पे पढ़ पाओगे कि viscosity grade bitumen, industrial grade bitumen, उसी के साथ bitumen emulsion, B two coat, B two paint, जैसा कि मैंने आपको बताया वो सभी चीज़ें यहाँ पे उपलब्ध है, दिखाई पड़ रही है। दोस्तों कैरेक्टरिस्टिक के साथ साथ सभी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है, आप चाहो तो आके पढ़ सकते हो विस्तृत। और ये जो है कि इनके मेन प्रोडक्ट हैं। अब हम और चीज़ों के बारे में बात करते हैं। ये कंपनी सोल्यूशन क्या प्रोवाइड करती है इसके बारे में बात करेंगे। कंपनी लार्जेस्ट प्राइवेट प्लेयर है बिटुमिन में भारत में। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बिटुमिन है उसमें भारत में यह लार्जेस्ट प्राइवेट प्लेयर है। उसी के साथ बल्क बिटुमिन बिटुमिन ट्रांसपोर्टेशन का काम है इस कंपनी का। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वेसल बना हुआ है, तो इसको आप देख सकते हो large main vessel having total capacity उनतीस हज़ार पाँच सौ मिलियन टन। यहाँ पे आप देख सकते हो and three fifty plus bitumen tanker है इनके पास। रबर प्रोसेसिंग का काम है, रबर प्रोसेसिंग ऑयल जिसे कि हम शॉर्टकट में आरपीओ कहते हैं, उसका भी काम है इस कंपनी का, आप यहाँ पे देख पाओगे। एलपीजी एलपीजी ट्रांसपोर्टेशन का काम है। और उसी के साथ हम बात करते हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित विंड मिल से संबंधित काम करती है कंपनी। टू विंड मिल कंपनी ने इंस्टॉल कर रखा है जैसलमेर के राजस्थान में और धूलिया के महाराष्ट्र में। उसी के साथ ह्यूज बल्क स्टोरेज टर्मिनल भी है इस कंपनी के पास, यहाँ पे आप देख सकते हो। टोटल स्टोरेज कैपेसिटी है थर्टी मिलियन टन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सेस टू शिपिंग नेटवर्क, यहाँ पे आपने ये देख लिया सभी चीज़ें, प्रोडक्ट में भी आपने देख लिया। अब हम बात करने वाले हैं कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में, जैसे कि इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। और मैं आपको बता दूं कि जो भी अग्रवाल ग्रुप की कंपनियां हैं वो अच्छा करती हैं। इसमें एक हॉस्पिटल भी है अग्रवाल ग्रुप का, उसे भी आप ट्रैक कर सकते हो। सेल्स अगर हम देखें तो दिसंबर 20 में 208 करोड़ से सेल्स बढ़ के चार अट्ठासी करोड़ हो गई है। ध्यान रहे कभी-कभी इसमें गिरावट भी आती है, चूँकि ये केमिकल से संबंधित है तो आपको चीज़ें समझनी पड़ेगी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात कर लें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 10 से 9% और 6% के आसपास आ रहा है, आप यहाँ पे देख पाओगे। और उसी के साथ हम बात कर लें कि कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या है, उसको अगर देखने की कोशिश करें तो आपको दिखाई देगा कि नेट प्रॉफिट 20 से 2020 से 11 करोड़ से बढ़ के 28 करोड़ हो चुका है। अगर हम ईयरली तौर पे बात कर लें तो ईयरली तौर पे क्या दिखाई पड़ेगा दोस्तों, इस क्वार्टर का रिजल्ट अच्छा है, ये बात आप समझ लेना पिछले क्वार्टर से। और आ, ईयरली रिजल्ट की बात कर लें तो ईयरली में आपको दिखेगा कि मार्च बारह से बारह में बयासी करोड़ की सेल्स कर पा रही थी, अभी फ़िलहाल में 2015 की कर पा रही है 2015 करोड़ की। और अब हम बात कर लें आगे की नेट प्रॉफिट का क्या हाल है, तो नेट प्रॉफिट आप देखेंगे कि 2 करोड़ से 100 करोड़ हो गया है नेट प्रॉफिट कंपनी का 2012 से अब तक। तो ये बातें आपको समझनी पड़ेगी, कंपनी ग्रो कर रही है लेकिन धीरे धीरे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 10% से ज़्यादा होता है तो कंपनी बहुत अच्छा रिटर्न बना के देने वाली है। आप देख सकते हो कि अभी भी कंपनी अच्छा ही रिटर्न, बेहतरीन रिटर्न बना के दी है। 10 वर्षों में 21% सी ए जी आर, 5 वर्षों में 45% सी ए जी आर के हिसाब से अपने निवेशकों को रिटर्न बना के दिया है। अगर हम बैलेंस शीट में देखने की बात करें तो कंपनी के पास कितना रिजर्व है, आपको देखने को मिलेगा कि कंपनी के पास 430 करोड़ का रिजर्व है, बोरोइंग जबकि 207 करोड़ की है। फिक्स्ड एसेट देखने की कोशिश करें तो अभी फ़िलहाल में 410 करोड़ का फिक्स्ड एसेट है और कंपनी लगातार एक्सपेंशन भी कर रही है, आपको ये दोनों कॉलम देखने से पता चल जाएगा। दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न पे चलते हैं क्योंकि वो भी देखना हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आप देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो एफ आई आई हैं उनके पास 6.24% की होल्डिंग है। आप देखेंगे कि सितंबर 21 से इन्होंने लगातार अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया है, अभी इनके पास 6.24 की होल्डिंग है। प्रमोटर के पास 57% की होल्डिंग है, जबकि जो डी आई आई है उनके पास मामूली सी 0.14 और पब्लिक के पास 36% की होल्डिंग है। क्या इसमें कोई बड़ा निवेशक भी शामिल है, ये देखने के लिए हम यहाँ पे चलेंगे और देखते हैं कि क्या इसमें कोई बड़ा निवेशक भी है। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें बड़े निवेशक भी हैं जिसमें कि आशीष कचौलिया साहब हैं, इनके पास 4% का स्टेक है और इन्होंने अपने स्टेक को लगातार इंक्रीज भी किया है। उसी के साथ वैल्यू वर्थ एडवाइजर एलपी भी है, इसमें 1.24% और अगर हम बात कर लें कि प्रतीक जैन जी भी हैं 1.02 और हेमचंद जैन जी भी हैं 1.01% स्टेक के साथ। तो कुल मिला जुला कर कहें तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। अगर आपको सस्ते प्राइस में मिले कभी तो आप इसे ज़रूर इंक्लूड करना अपने पोर्टफोलियो में, आपको बेहतरीन रिटर्न बना के देगा।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रोडक्ट में क्या है, manufacturing, trading, bitumen and value added bitumen product. उसी के साथ कंपनी लार्ज फ्लीट भी, फ्लीट के माध्यम से बल्क बिटुमिन और एलपीजी सिलेंडर लॉजिस्टिक का भी काम करती है। पावर जनरेशन का भी विंड मिल के थ्रू काम करती है, जैसा कि मैंने बताया दो जगह power generation power wind mill लगा हुआ है इनके। और various ship vessel ocean related activity भी कंपनी करती है। इनकी एक फुल्ली सब्सिडरी कंपनी है ए आई सी एल, जो कि इससे संबंधित काम करती है। क्लाइंट कौन कौन से हैं आप यहाँ पे देख पाओगे। और उसी के साथ अगर हम बात कर लें कि कंपनी शिप एक्टिविटीज़ में भी काम करती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और कंपनी ने अभी नया नया एक वेसल खरीदा है जो कि इनका नवा वेसल होने वाला है, ये बात भी याद रखना। तो दोस्तों अगर हम बात कर लें कि कंपनी किस प्रकार की है मोटा मोटी, तो कंपनी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है और ये कंपनी लंबे समय पे रखने पे ये दस हज़ार करोड़ की भी होने वाली है, ये बात भी आपको बोलना नहीं चाहिए। चूँकि भारत दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत का सपना देख रहा है, तो ये कंपनियां भी काफ़ी ज़्यादा।